हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग Pharynx के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। Pharynx के बारे में पढ़ेंगे और उसके आगे हम देखेंगे क्या क्या है। The pharynx is the part of the throat that is behind the mouth and nasal cavity and above the oesophagus and the larynx, ठीक है। Uh, ये जो Pharynx होता है वो कहाँ रहता है? Behind, behind the mouth and nasal cavity, ठीक है। माउथ और नेज़ल कैविटी के नीचे ये पाया जाता है और and above the oesophagus and larynx, ठीक, इसोफेगस और लेरिंग्स के ऊपर पाया जाता है, ठीक है। तो ये दोनों के बीच में ये लोकेटेड होता है और the tubes going down to the stomach and the lungs, ठीक। इसमें जो ट्यूब लगा रहता है, ठीक है, ये जो ट्यूब रहता है वो कहाँ कहाँ जाता है? स्टमक और लंग्स में जाता है, ठीक है। The pharynx is the portion of digestive tract that receive the food from your mouth, ठीक है। ये क्या होता है, जो Pharynx होता है वो क्या होता है, एक पोर्शन होता है डाइजेस्टिव ट्रैक का, ठीक है, जो क्या करता है, फूड को माउथ से रिसीव करता है, ठीक है, फूड को स्टमक तक पहुंचाने में ये मदद करता है, ठीक है। Branching of the pharynx is the oesophagus which carries food to the stomach, ठीक है। ये जो Pharynx का जो ब्रांचिंग होता है वो कहाँ होता है, फूड्स को कहाँ तक पहुँचाता है, इसोफेगस से माउथ तक वो पहुँचाता है, ठीक है। Then next अपन लोग देखेंगे the oesophagus, ठीक है, इसोफेगस के बारे में देखेंगे। The oesophagus और oesophagus commonly known as the food pipe और गल्ट, ठीक है। ये जो इसोफेगस होता है वो उसका अनदर नेम होता है फूड पाइप, ठीक। ये फूड का पाइप होता है जो फूड को एब्डोमेन तक और एब्डोमेन तक ले जाता है, ठीक है। The oesophagus is the muscular tube connecting the throat pharynx with the stomach, ठीक। ये क्या होता है, जो इसोफेगस होता है वो मस्कुलर ट्यूब होता है, ठीक है, जो कि कनेक्ट होता है कहाँ तक, थ्रोट से स्टमक तक वो कनेक्ट होता है, ठीक है। The oesophagus runs behind the wind pipe and heart, ठीक है। ये जो इसोफेगस होता है वो वाइंड पाइप के बिहाइंड, मतलब वाइंड पाइप के पीछे होता है और हार्ट के भी पीछे वो पीछे से वो जाता है, ठीक है। And the front of the spine, ठीक है, और स्पाइन के फ्रंट में पाया जाता है, ठीक है। Then इसका जो लेंथ होता है वो फिफ्टी ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर होता है और डायमीटर होता है टू सेंटीमीटर, ठीक। ये जो डायग्राम आप देख रहे हैं ये आपका Pharynx का डायग्राम है, ठीक है, नहीं सॉरी इसोफेगस का डायग्राम है। ये आप देख रहे हैं कि ये कहाँ कहाँ जाता है, हार्ट के बिहाइंड, हार्ट के पीछे ये होता है और जो, जो रिब केज होता है उसके सामने से वो जाता है, ठीक है। Then next अपन लोग देखेंगे स्ट्रक्चर, ठीक है, स्ट्रक्चर अपन लोग देखेंगे। The wall of the oesophagus from the lumen outward consist of mucosa, ठीक है, म्यूकोसा, सब म्यूकोसा, ठीक है, connective tissue, layer of the muscles fibre between layer of fibrous tissue and outer layer of the connective tissue, ठीक है। ये जो इसका जो स्ट्रक्चर होता है वो क्या होता है, the wall of the oesophagus from the lumens towards consist of mucosa, submucosa, ठीक है, कनेक्टिव टिश्यू। ये जो इसोफेगस होता है वो mucosa, submucosa, connective tissue, layer of the muscles fibre between layer of the fibrous tissue and outer layer connective tissue से मिलकर बना होता है, ठीक है। The mucosa is a stratified squamous epithelium of around three layer of the squamous cell, ठीक है। जो म्यूकोसा होता है वो स्ट्रेटिफाइड स्क्वैमस एपिथेलियम जो सेल होता है उससे मिल के बना होता है और ये अराउंड थ्री लेयर का होता है, ठीक है, which consist of the single layer of column columnar cell of the stomach, ठीक है, जो कि एक सिंगल लेयर तैयार करता है जो कि कोलमनार सेल कहा जाता है। Most of the muscles is smooth muscles.
Although striated muscles predominated in the upper third, ठीक है। ये जो स्मूथ मसल्स होता है वो मेनली अपर में, अपर पोर्शन में पाया जाता है और it, it has two muscular rings और sphincter in its wall, one at the top and one at the bottom, ठीक है। ये दो, अ, मसल्स रिंग पाए जाते हैं इसमें, अ, जो कि, अ, एक तो टॉप में पाया जाता है और एक बॉटम में पाया जाता है, ठीक है। अ, sphincter is a circular muscles that normally maintain connect, uh, contraction of the natural body, ठीक है। ये जो स्फिंक्टर होता है, ये जो रिंग के टाइप का जो स्ट्रक्चर होता है वो क्या होता है, अ, कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन का काम करता है, जिससे, अ, जो फूड है वो, अ, प्रॉपरली वो अंदर जाता है, ठीक है। पास और orifice and which relax and required by normal, uh, physiological functioning, ठीक है। ये जो, अ, स्फिंक्टर रिंग जो होता है वो क्या करता है, फूड को स्टमक तक पहुंचाने का काम करता है, ठीक है। अ, कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन के साथ वो फूड को, अ, स्टमक तक पहुंचाता है, ठीक है। The lower sphincter help to prevent reflux of acid stomach content, ठीक है। ये जो लोअर स्फिंक्टर जो होता है, जो स्टमक के पास पाया जाता है, वो क्या करता है, जितने भी, अ, एसिड स्टम, अ, एसिड पाए जाते हैं स्टमक में, उनको रिफ्लेक्स होने से वो प्रिवेंट करता है, ठीक है। Then function देखेंगे हम, क्या-क्या फंक्शन है इस, इनके। फॉर्मेशन ऑफ बलून बॉल्स, ठीक है। ये फॉर्मेशन ऑफ बॉल्स मतलब ये, अ, बॉल के जैसे फॉर्मेशन करते हैं, जिसके कारण से जो फूड होता है वो ईजिली अंदर तक जाता है, स्वेलोइंग, ठीक है, ये स्वेलोइंग का काम करते हैं, ठीक है। Then food ingest, uh, ingested through the mouth and when swallowed passed first into the pharynx and then into the esophagus, ठीक है। इसमें क्या होता है, जो, अ, जब हम लोग फूड माउथ से लेते हैं तो क्या होता है, ये ईजिली स्वेलो करने में ये हेल्प करता है, ठीक है। रिड्यूसिंग गैस्ट्रिक रिफ्लेक्सेस, ठीक है। और ये गैस्ट्रिक रिफ्लेक्सेस जो गैस्ट गैस्ट्रिक में जो मतलब एब्डोमेन में जो गैस्ट्रिक रिफ्लेक्सेस होते हैं उनसे भी ये प्रिवेंट करता है, ठीक। Then next अपन लोग देखेंगे ब्लड सप्लाई। इसोफेगल्स आर्टरीज, फिर इंफीरियर Pharynx आर्टरीज, इसमें क्या होता है, ये ब्लड सप्लाई करता है। और venous drainage left gastric vein, ये लेफ्ट गैस्ट्रिक वेन से ब्लड सप्लाई करता है, ठीक है। तो आज के लिए हम लोग इतना ही पढ़ेंगे, कल हम लोग पढ़ेंगे स्टमक। Thank you student.